हेलो दोस्तों, Plus Point के यूट्यूब के वीडियोस में आपका स्वागत है। दोस्तों मेरा नाम है निकित शाह। दोस्तों आज के इस लेक्चर में हम लोग सीखने वाले हैं कि phase voltage या Line Voltage दोनों में से कौन सी वोल्टेज में आपका मोटर ज़्यादा करंट खाने वाला है, phase voltage में या Line Voltage में। बहुत ही डिटेल में हम लोग इस वीडियो को सीखने वाले हैं और बहुत ही आसानी से मैं आपको सिखा दूंगा। तो अगर पसंद आएगा तो लाइक और शेयर करना ना भूलिए अपने दोस्तों के साथ में, ठीक है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले तो हमें जानना यह है कि भाई ये जो phase voltage जो मैंने बताया या जो Line Voltage बताया उसका मतलब क्या है। Phase voltage और Line Voltage का मतलब होता है स्टार कनेक्शन और डेल्टा कनेक्शन। लेकिन स्टार कनेक्शन और डेल्टा कनेक्शन का phase voltage और Line Voltage से क्या लेना देना, पहले तो हम लोग को वो समझना पड़ेगा, उसके बाद में हम लोग बता सकते हैं कि भाई कौन सा वोल्टेज जो है ज़्यादा करंट खाने वाला है, करेक्ट। तो उसके लिए समझने के लिए हमें थ्री फेज मोटर को समझना पड़ेगा, क्योंकि अगर आपको मालूम रहेगा कि थ्री फेज मोटर जो रहता है उसके अंदर तीन कॉइल्स रहती है, बराबर है, क्योंकि तीन फेज अलग-अलग जाते हैं, उसके अंदर तीन पावर सप्लाई जाते हैं। तो ये तीन कॉइल है, ये एक समझो एक कॉइल की वाइंडिंग है, दूसरी कॉइल की वाइंडिंग है, तीसरी कॉइल की वाइंडिंग है, ऐसे तीन कॉइल की वाइंडिंग है यहाँ पे, करेक्ट। ये उसके अंदर का पार्ट हो गया। तो अगर मैं इसका कनेक्शन कुछ इस प्रकार से करता हूँ कि ये जो स्टार्टिंग पॉइंट है तीनों के, यानी कि वाइंडिंग के जहाँ से शुरुआत होती है, जिसमें आर वाई बी के नाम से वो लोग पहचानते हैं। अगर आपको मालूम नहीं है आर वाई बी क्या है तो उसके लिए अलग से मैं वीडियो ज़रूर बनाऊंगा। आर वाई बी का मतलब होता है रेड, ब्लू और येलो। ये कलर कोड है जो कि थ्री फेज पावर सप्लाई को लगाया जाता है, ठीक है। तो अगर मैं आर वाई बी पे यहाँ पे स्टार्टिंग करंट जो रहता है वहाँ पे कनेक्शन करता हूँ कुछ इस प्रकार से, और उसके एंडिंग के जो पॉइंट है वहाँ पे मैं एक दूसरे के साथ में उसको जोड़ देता हूँ, यानी कि जो तीनों फेज का सप्लाई मैंने स्टार्टिंग पॉइंट पे लगाया और उसके जो अंत वाला हिस्सा है, तीनों फेज के जो एंड वाले हिस्से उसका आपस में जोड़ दिया तीनों को। तो इस कनेक्शन को बोलते हैं स्टार कनेक्शन। क्या बोलेंगे? Star connection. तो स्टार कनेक्शन हमारे जो थ्री फेज मोटर रहता है उसके ऊपर जो, आ, जो बॉक्स लगा हुआ रहता है जहाँ पे हम लोग यू वी डब्ल्यू करके पहचाना जाता है, वहाँ पे अगर आप देखोगे तो कुछ उसका कनेक्शन कुछ इस प्रकार से रहता है, यानी कि ये स्टार्टिंग कॉइल की स्टार्टिंग है और कॉइल की एंडिंग जो है वो तीनों को आपस में जोड़ दिया। यहाँ पे जैसे मैंने बताया ये तीनों जो एंड है आपस में एक दूसरे को जोड़ दिया, यानी क्या हो गया ये स्टार कनेक्शन। इतना समझ में आया? चलिए और एक पार्ट समझते हैं। अभी मान लो इसी के अंदर जैसे कि आपको यहाँ पे नजर आ रहा है, ये तीनों को मैंने आर वाई और बी का कनेक्शन दे दिया, यानी कि हम लोग ने उसमें पावर सप्लाई दे दिया। अगर अभी मैं यहाँ पे क्या करता हूँ कि जो हमारी आर का कनेक्शन है उसको मैं वाई के एंड के साथ में जोड़ देता हूँ, बराबर है। यहाँ पे आपको समझ में आ रही है बात। उसी तरीके से अगर वाई का स्टार्टिंग से मैं जो ब्लू कलर का जो एंडिंग पॉइंट है उसके साथ में जोड़ देता हूँ, और ब्लू कलर का जो स्टार्टिंग है उससे आर के एंडिंग पॉइंट को मैं जोड़ देता हूँ। इस तरीके से अगर मैं कनेक्शन करता हूँ, इस कनेक्शन जो ये जो कनेक्शन है आपको अगर मैं सरलता से यहाँ पे समझाने की कोशिश करूँ, ये आर से आर का जो स्टार्टिंग है वहाँ से वाई के एंड को लगाया, वाई के स्टार्टिंग से ब्लू को एंड को लगाया और ब्लू के स्टार्टिंग से मैंने रेड को एंड को लगाया। इस तरीके से यहाँ पे कनेक्शन किया है। इस कनेक्शन को हम लोग बोलते हैं डेल्टा कनेक्शन। क्या बोलते हैं? डेल्टा कनेक्शन। समझ में आई बात? अगर डेल्टा कनेक्शन की बात करें तो मोटर के जो ऊपरी भाग है वहां पे आपको कुछ इस प्रकार से है। आपको स्टार कनेक्शन में क्या था, ये कनेक्शन न्यूट्रल आपस में एक दूसरे को जोड़ दिया था। यहाँ पे हम लोग ने आपस में एक दूसरे को नहीं जोड़ा हुआ है। यहाँ पे कैसा है, एक का स्टार्टिंग तो दूसरे का एंडिंग के साथ में इसको जोड़ा हुआ है, फिर दूसरे का स्टार्टिंग तीसरे का एंडिंग, फिर तीसरे का स्टार्टिंग तीसरे पहले का एंडिंग, इस तरीके से आपस में एक दूसरे को जोड़ा हुआ है। तो इस कनेक्शन को बोलते हैं डेल्टा कनेक्शन। समझ में आया इतनी बात? तो यहाँ पे अगर मैं आपको सरलता से और उसको थोड़ा सा इलेबरेट करने की कोशिश करूँ और सरलता से बताने की कोशिश करूँ तो स्टार कनेक्शन जो रहता है वो कुछ इस प्रकार से रहता है, बराबर है। यहाँ पे तीनों कॉइल, उसके तीनों कॉइल का जो फेज है वो यहाँ पे सप्लाई दे दिया और उसका जो तीनों कॉइल का जो एंडिंग पॉइंट एक दूसरे के साथ में जोड़ दिया, इसको हम लोग बोलते हैं phase voltage. क्या बोलेंगे? क्योंकि ये हम लोग जब भी चेकिंग करेंगे तो कहाँ से चेक करेंगे? इधर और इधर रख के चेक करने वाले, यानी कि एक फेज जो है पर कॉइल एक ही फेज जा रहा है, इसके लिए हम लोग क्या बोले इसको phase voltage. जबकि मैं डेल्टा की अगर मैं बात करूं तो डेल्टा में क्या होता है कि ये और ये, इसमें कहीं पे भी एक पॉइंट ऐसा नहीं है जो इसको हम लोग न्यूट्रल बोल सके, कहीं पे भी ऐसा पॉइंट नहीं है, क्योंकि अगर मतलब हर एक पॉइंट पे दो फेज है, हर एक सप्लाई पे कितने हैं? दो फेज जा रहे हैं, हर एक कॉइल पे कितने जा रहे हैं? दो फेज जा रहे हैं। इस वजह से इस कनेक्शन को हम बोलते हैं Line Voltage. यहाँ पे जब भी हम लोग चेक करेंगे तो लाइन टू लाइन हमें चेक करना पड़ता है। यहाँ पे तो लाइन और न्यूट्रल के बीच में चेक करना पड़ता है। ये न्यूट्रल हो गया ना, तीनों एक साथ में मिक्स हो गया तो न्यूट्रल हो गया, इसको बोलते हैं phase voltage. जब भी लाइन टू लाइन हम लोग जब भी चेक करते हैं तो उसको बोलते हैं Line Voltage. अभी समझ में आया आपको Line Voltage और phase voltage क्या है? तो एकदम वापिस एक बार दोहराता हूँ कि हमारा जो स्टार कनेक्शन रहता है वो हमारा लाइन या phase voltage रहता है और डेल्टा कनेक्शन रहता है वो हमारा Line Voltage रहता है। जैसे यहाँ पे मैंने आपको बताया, जो स्टार कनेक्शन आपका phase voltage है और डेल्टा कनेक्शन आपका Line Voltage है। ये पूरा टर्मिनल बॉक्स है जो थ्री Phase मोटर के ऊपर जो टर्मिनल बॉक्स है उसके ऊपर रहता है, करेक्ट। लेकिन हमारा क्वेश्चन तो अभी भी वही है कि इन दोनों में से सबसे ज्यादा करंट कौन खाने वाला है, स्टार कनेक्शन ज्यादा करंट खाएगा कि डेल्टा करंट? ओके, ये ये हमारा तो नॉर्मल क्वेश्चन अभी भी वैसा का वैसा है, चलो उसको भी समझ लेते हैं। लेकिन उसके पहले जानकारी के लिए बता दूं, हम लोग ने ऑनलाइन में कई सारे कोर्सेज चालू कर दिए हैं। Mobile repairing, laptop repairing, electronics, electrical, home appliances repairing, computer hardware, software, काफ़ी सारे कोर्सेज है। ये सब कोर्सेज करने के लिए गूगल प्ले स्टोर पे आपको खाली Plus Point Training नाम का ऐप सर्च करना है। ये डाउनलोड करने के बाद, इंस्टॉल करने के बाद आप ओपन करोगे तो वहाँ पे काफ़ी सारी चीज़ें आपको नज़र आएगी, जिसमें स्टोर सेक्शन पे क्लिक करने के बाद आपको सभी कोर्सेज हम लोग जो प्रोवाइड करते हो आपको नज़र आएंगे, व्यू ऑल करने पर नज़र आएंगे। जो कोर्स करना है उस पर क्लिक करने के बाद उसकी सारी डिटेल इन्फॉर्मेशन फीस के रिलेटेड आपको मिल जाएगी। इसके अलावा अगर आप कंटेंट पे क्लिक करोगे तो उसके अंदर हम लोग क्या-क्या चीज़ें सिखाते हैं वो भी डिटेल्स आपको यहाँ पे मिल जाएगा।
ये ऐप के ज़रिए आप मुझसे डायरेक्टली बातचीत भी कर सकते हो। अधिक जानकारी चाहिए online courses के रिलेटेड तो ये मेरा व्हाट्सअप नंबर है जिसमें मुझे केवल हाई का मैसेज डाल दीजिए तो मैं आपको online courses के रिलेटेड पूरी जानकारी प्रोवाइड करवा दूंगा। ये कौन सा यानी स्टार या डेल्टा, इसमें से कौन सा करंट ज़्यादा खाने वाला है, चलिए उसको समझने के लिए मैं एक एग्जांपल देता हूँ। यहाँ पे थ्री फेज मोटर लिया है जो कि फाइव किलो वैट की मोटर मैंने ली हुई है। कितने? फाइव किलो वैट की, ठीक है, थ्री फेज मोटर है। अभी मान लो कि स्टार कनेक्शन जब भी मैं करता हूँ तो स्टार कनेक्शन में मैंने क्या बताया कि तीनों फेज जो है वो एक दूसरे के साथ में जोड़ जाते हैं, यानी कि तीनों फेज का जो एंडिंग पॉइंट है वो एक दूसरे के साथ में जुड़ जाएगा, इसको बोलते हैं हम लोग स्टार कनेक्शन। तो मान लो हर एक फेज में कितना वोल्टेज आया, 240 वोल्ट। ये 240 वोल्ट कैसा है अगर मैं उसको भी एक्सप्लेन करूं तो अगर मैं थ्री फेज की बात करूं तो थ्री फेज में हम लोग बोलते हैं कि 415 वोल्ट जा रहा है, बराबर है। 415 divide by root three, divide by root three, अगर तुम ये कैलकुलेशन करोगे तो आपको 240 वोल्ट ही मिलेगा, करेक्ट। इसी तरीके से पावर जो है वो फाइव के के डब्ल्यू का दे रहा है, यानी कि फाइव किलो वैट का दे रहा है, इसका मतलब होता है पाँच हजार। फाइव किलो वैट का मतलब क्या आता है, five hundred into one thousand, इसका मतलब होता है फाइव थाउजेंड। तो पावर कितना हुआ, फाइव थाउजेंड। तो हमें वोल्टेज मिल गया है, पावर मिल गया। अभी हमें क्या ढूंढना है, करंट ढूंढना है। तो करंट के लिए बहुत ही सिंपल फॉर्मूला है, current is equal to power divide by V यानी कि voltage into root three into P F. P F का मतलब होता है पावर फैक्टर, करेक्ट। तो इतनी चीजें हमें लगानी पड़ती है। तो अगर मैं इसका कैलकुलेशन करूं सरलता से तो 5000, ये 5000 कहाँ से आया, क्योंकि हमारी जो मोटर की जो ताकत है वही 5000 है, इसलिए मैंने फाइव के डब्ल्यू है, इसका मतलब है 5000, इसलिए मैंने 5000 लिया है। 240 क्योंकि पर फेज हम लोग 240 वोल्ट देने वाले हैं, into one point seven three two, one point seven three three root three अगर मैं इसका कैलकुलेशन करूँ रूट थ्री का, अगर आप साइंटिफिक कैलसी है तो आपको 1.732 मिलेगा, इंटू 0.8, ये पावर फैक्टर है। 0.8, 0.6 से लेकर 0.8 के बीच में पावर फैक्टर रहता है, तो मैंने यहाँ पे 0.8 लिया हुआ है, करेक्ट। तो इसके कैलकुलेशन के हिसाब से आई की जो वैल्यू होगी 5000 डिवाइड बाय 332.54, इसका मतलब होता है आई की वैल्यू होगी 15 एम्पियर। तो अगर मतलब मैं phase voltage में अगर मेरी मोटर चलाता हूँ, यानी कि स्टार कनेक्शन में अगर मेरी मोटर चलाता हूँ, तो वो मोटर जो है वो 15 एम्पियर का करंट लेने वाला है। इसी प्रकार से अगर मैं डेल्टा कनेक्शन की बात करूं, यानी कि Line Voltage की बात करूं, तो Line Voltage में हम लोग ने क्या सीखा था कि इसका स्टार्टिंग दूसरे का एंडिंग इस तरीके से जोड़ा हुआ है, करेक्ट। तो इस हमको, इसको हम लोग क्या बोलते थे, डेल्टा कनेक्शन। इसके अंदर आपको हर फेज, मतलब एक फेज दूसरे फेज में जुड़ा हुआ है, तो फेज टू phase voltage कितना होता है, 415 वोल्ट होता है, करेक्ट। तो 415 वोल्ट ये लिया, पावर जो है वो पाँच के डब्ल्यू का लिया, यानी कि 5000 सेम लिया है। इसके बाद करंट की बात करें, करंट हमें ढूंढना है, तो करंट अगर मुझे ढूंढना है तो आई सेम फॉर्मूला में लेता हूँ जैसे हम लोग ने स्टार के लिया था।
तो वैसे ही 5000 divide by 415 into one point seven three two into zero point eight, अगर मैं इसका कैलकुलेशन करूँ तो यहाँ पे मुझे जो करंट मिलेगा वो मिलेगा current is equal to eight point six nine amperes, यानी कि लगभग 9 एम्पियर के आसपास। तो स्टार में आपको कितना करंट मिल रहा था? स्टार के अंदर आपको 15 एम्पियर का करंट लगता था मोटर को चलने के लिए, जबकि डेल्टा के अंदर अगर मैं पूरा कैलकुलेशन के साथ में बताऊं तो डेल्टा के अंदर लगभग 9 एम्पियर का करंट जा रहा है। तो अभी आपका सवाल का जवाब आपको मिल गया कि अगर आपका स्टार कनेक्शन में आपका मोटर चलता है, यानी कि फेस टू phase voltage के ऊपर अगर आपका मोटर चला रहा है तो लगभग 15 एम्पियर का करंट जाएगा। अगर आप डेल्टा कनेक्शन में आपकी मोटर चला रहे हैं तो लगभग आपको 8.6 एम्पियर यानी कि लगभग 9 एम्पियर का करंट आसपास मोटर खाएगा। तो I think अभी ये पूरा क्लियर हो गया मामला कि स्टार में चलाना चाहिए या डेल्टा में चलाना चाहिए। हमारा जो स्टार कनेक्शन है वही phase voltage था और डेल्टा कनेक्शन था वही हमारा Line Voltage था। तो I think ये दोस्तों ये पूरा कॉन्सेप्ट आपको क्लियर हो गया रहेगा कि कौन सा वोल्टेज जो है ज़्यादा खाता है। दोस्तों अगर आपको online courses करने हैं तो ये मेरा व्हाट्सअप नंबर है, इसमें मुझे केवल हाई का मैसेज डाल दीजिए तो मैं पूरी जानकारी आपको व्हाट्सअप के माध्यम से भिजवा दूंगा। अगर आप नए हैं चैनल के ऊपर तो सब्सक्राइब का बटन दबा के बेल का आइकॉन दबा दीजिए ताकि मेरे जो भी नए वीडियोस आएगा उसको नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द मिल जाए। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक और शेयर करना ना भूलिए अपने दोस्तों के साथ में। चलिए इस वीडियो में इतना ही। Thanks for listening.